एक, तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा, प्रभु मीषम, नीशम, शेश गुणं गुण हीन, महेश गणा बराणام, हे प्रभु, हे अधिरेव, तुम सब के नियनता हो, किन्तु तुम्हारा नियामक कोई नहीं, तुम्हारे गुण अनगिनत हैं, कोई गिन नहीं सकता कि तुम्हारे गुण कितने हैं, गुण हीनम हे, शरणा भरणम, देवी देवताओं के अनेक अनेका भूशन कहे गए हैं, कान की बाली, गले का हार, चूड़ियां, कंगन और मुकुटादी, किन्तु उस पुरुष ब्रह्म परमात्मा के पास केवल एक ही अभूशन है, और वो है उसका भक्त, उसका शिश्य, असित, गिरी समम स्यात, कजलम संदो पात्रे, यदी हमाले परवत के समान, लिखने को स्याही मिल जावे, और महा सागरों को पात्र बनाकर, उसमें उस स्याही को भूल लिया जावे, सुर तरूवर, शाखा, लेखनी पत्र मूरवी हो, स्वर्ग के देवताओं के व्रक्ष, पारिजात की शाखा, लेखनी के रूप में बने, संपोन प्रत्वी, यदी कागर बन जावे, लिखती यदम, ग्रहित्वा सारदा सर्व कालम, विद्या की देवी, शारदा, यानी स परस्वती, अनंत काल तक लिखती रहे, तथा पी, तव गुणानामेश, पारम न याती, तो भी हे परंपुरुष, हे आदि ब्रह्म, तेरे गुणों का वर्णं संभव नहीं है, एकम नित्यम, विमलम, अचलम, सर्व, धिशाक्षि भूतम, हे एकेश्वर, सदा विद्यम परमपवित्र, सब प्राणियों में निवास करने वाले, भावाती तम, तिरगोण रही तम, तम नमामे, परे से भी परे, मैं तुझको नमन करता हूं, तुझको नमन करता हूं, एक, तू सच्चा, तेरा नाम सच्चा करता हूं, एक, तुझको नमन करता हूं, जीन hareता हूं?